Welcome to our channel fantasyfortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Rajasthan Royals versus Kings 11 Punjab match, जो कि आज खेला जाएगा शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन सा बड़ा प्लेयर आज आपको खेलता हुआ नजर आ सकता है और कैसे आज आप grand league विन कर सकते हैं, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको बहुत फायदा होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको अपना telegram channel दिखाना चाहता हूँ। ये है हमारा telegram channel fantasyfortune के नाम से, आप यहाँ पर जुड़ जाइए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आ जाएगा, अदरवाइज आप सर्च भी कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ चीज़ पिछले दो मैच की कुछ कहानी बताना चाहता हूँ। आ, हम, मैंने परसों ये टीम शेयर करी थी अपनी और इससे हम मिनी जीएल विन करे, सो सबके सामने शेयर करी थी। सो फर्स्ट रैंक आई मिनी जीएल में, ठीक है। उसके बाद अगर मैं सारे अगर आपको 97 आई लगभग 2.5 लाख लोगों में, 67 रैंक आई लगभग 1.5 लाख लोगों में, सो काफ़ी अच्छा मिनी जीएल मैंने बताई दिया, हम वन करी गए थे, ठीक है। 48 लाख लोगों में 1600 रैंक की ये टीम मैंने शेयर करी थी अपने ग्रुप में। अब और मैं फिर मैं बता दूं, मैंने इस टीम में स्पेशली बताया था वीडियो में भी पृथ्वी शॉ को कैप्टन बनाने का और कितना इंपॉर्टेंट वो प्लेयर है। इवन मैंने एक grand league की वीडियो भी बनाई थी ipl स्टार्ट होने से पहले कि वो ट्रिक फॉलो करो, सो आप पक्का grand league विन कर जाओगे। मैंने खुद वो ट्रिक फॉलो करी, मैं तो जीत गया। सो मैं अगर मैं बताऊं उस सेम दिन मैंने पृथ्वी शॉ को कैप्टन भी बनाया था। सो रैंक 3 आई थी मेरी माई टीम 11 पे, और यहाँ पर मैं माई फैब 11 पे रैंक 1, मैं मेरी रैंक 2 भी मेरी। सो grand league तो विन कराई, लेकिन रैंक 2 भी मेरी आई, जो बहुत बड़ी बात होती है। जनरली आप ऐसी चीज़ नहीं देखते। अब हम कल की बात करते हैं, कल क्या हुआ। ये हमारे सब्सक्राइबर थे जिनकी रैंक 9 आई थी बल्लेबाजी में, सो वो उन्होंने भी अच्छा अमाउंट विन कर लिया था। अब मैंने कल आपको, कल भी आपको मैंने एक मिनी जीएल की टीम दी थी जिन्होंने अच्छा किया, जो हम, अ, स्टार्टिंग में फर्स्ट इनिंग के बाद ऑलमोस्ट हम फर्स्ट पर चल रहे थे, बट जो रसल का जो एक विकेट था, रसल ने का जो फुट, अ, फुल टॉस पे उन्होंने विकेट लिया, उसकी वजह से थोड़ी रैंक गिर गई, बट स्टिल हमारी रैंक देखो ये रैंक 3 चल रही थी, ये रैंक 1 चल रही थी और लोगों की, लेकिन एंड में हमारी रैंक 37 आई, वो जो कि काफ़ी अच्छी रैंक है मिनी जीएल में। और मैंने कल आपको बता, अ, काफ़ी बताया हुआ था कि कौन सा प्लेयर, मैंने शुभमन गिल के ऊपर स्पेशली बताया था कि वो सेंचुरी मारने वाला प्लेयर है, बहुत टैलेंटेड है। सो मैंने उसी को यूज़ किया। मैंने, अ, कल मेरी जो रैंक आई है मा-, माई फैब 11 पर, वो रैंक 3 भी मेरी आई है, रैंक 4 भी। सो परसों मेरी रैंक 1 और 2 आई थी, कल मैं जीएल मिस कर गया, सो रैंक 3 और 4। बहुत लोग इसको भी जीएल विन करना ही कहते हैं, बट जो मिस है वो मिस है। बट स्टिल मैंने तैंतीस रुपये लगाकर, तैंतीस रुपये की ये लीग होती है जिसमें आप 10% कैश भी यूज़ कर पाते हो, और आराम से मैं छः छः हज़ार रुपये इसमें हमारी मेरी अर्निंग हो गई थी। सो आज भी कुछ ऐसा ही मैं आपको चीज़ बताने वाला हूँ। देखो क्या होता है कि आ, इसमें माई फैब इलेवन पे अभी चल रहा है लीडर बोर्ड। सो मैं इस वजह से बारह टीम लगाता हूँ, वरना मैं इतनी टीम्स नहीं लगाता, क्योंकि इसमें हर हफ्ते आपको टॉप थ्री वाले जो लोग हैं वो आप वो आपको फ़ोन मिल जाता है आप में उसमें। मतलब मेरी अभी रैंक ट्वेंटी थ्री है उसमें। सो आज तो शायद वो ख़त्म हो गया है, सो अब अगले हफ्ते देखना होगा। मेरी रैंक ट्वेंटी थ्री आई है, आप लीडर बोर्ड में खुद जाकर खुद चेक भी कर सकते हैं। और जो लोग माई फैब इलेवन डाउनलोड करना चाहते हैं, अगर वो फॉर्च्यून कोड यूज़ करो करोगे फॉर्च्यून, सो आपको पचास रुपये का बोनस मिल जाएगा। सो ये चीज़ है। अब हम आज के मैच के बारे में बता देते हैं। ये सिर्फ इसलिए दिखाया था कि आपको जो लोग नए हैं वो देख पाएँ कि आप सही जगह आए और जो पुराने हैं उनको कॉन्फिडेंस मिले कि भाई अगर मैं जीत रहा हूँ सो आप भी विन कर सकते हो। इससे पहले सीपीएल सेमीफाइनल में मैंने चौंतीस हज़ार लोगों में मेरी रैंक वन आई थी। सो कंसिस्टेंटली अपनी grand league की परफॉर्मेंस अच्छी हो रही है। सो, और मैं आपको कुछ चीज़ें आज टिप्स भी बताने वाला हूँ जिससे अगर आप यूज़ करते हो सो आप grand league बहुत ईजिली विन कर पाओगे। अभी अभी हमारे एक सब्सक्राइबर ने झारखंड टी ट्वेंटी में grand league विन करी है, मिनी जीएल विन करी है। सो उन्होंने, मैंने कोई टीम नहीं दी थी, मैं वो मैचेस कवर भी नहीं कर रहा, बट उन्होंने वो ही ट्रिक फॉलो करी और ये ही वो ट्रिक्स हैं जो अगर आप फॉलो करते हो, एनालाइज करते हो, सो आपकी रैंक बहुत अच्छी आने लगती है। सो पहले हम थोड़ा सा मैं आपको grand league के बारे में ही बता देता हूँ। देखो यार, मैं आपको अभी के लिए सिर्फ एक टीम दे रहा हूँ मिनी जीएल की, तो आप उसी से चाहो तो small league खेल सकते हो, वो आपके ऊपर है, थोड़ी रिस्की रहती है, बट आप, मुझे लगता है कि आपको दिल की टीम बनानी चाहिए। आप दूसरों के ऊपर जाकर टीम कभी बनाओगे तो आप सक्सेसफुल कभी नहीं हो पाओगे। सो, जो मिनी जीएल की मैं चाहूँ तो दस भी दे सकता हूँ, लेकिन अपने जो सब्सक्राइबर हैं मोस्टली वो स्टूडेंट्स हैं, और मैं आप लोगों को वो लत नहीं लगाना चाहता कि आप दस दस बीस बीस टीमों से, लोग चालीस चालीस टीमों से भी खेल रहे हैं, लेकिन आपने काम, आपने सीखना है। अगर सपोज करो आपने यार दस टीम लगाई और वो दस की दस हार गई, आप लोगों को अभी ये भी नहीं पता है, बहुत से लोग, बहुत सारे हैं जो एक्सपर्ट हैं, बहुत अच्छे अपना काम कर रहे हैं और बहुत अच्छी अर्निंग हो रही है, मैं उनकी बात नहीं, लेकिन बहुत सारे जो मेजोरिटी जो लोग हैं जो dream11 पर खेल रहे हैं उन्हें टीम फॉर्मेशन भी नहीं आती है कि आप टीम्स कैसे बनाते हो। तो दस टीम अगर आप बन, मैं देता हूँ सपोज करो, क्योंकि grand league में आप रिस्क लेकर ही खेलते हो, आप सेफ टीम लेकर नहीं जा पाओगे। और आप दस टीम अगर आपकी हार जाती हैं किसी दिन, सो आपका क्या होगा कि जो स्टूडेंट्स हैं उनका बहुत ज़्यादा लॉस होता है। सो मैं चाहता हूँ कि आप ये चीज़ सीखो और आप सिर्फ एक टीम लगाओ, और अगर आप मल्टीपल टीम्स भी लगा रहे हो सो आपने कैसे खेलना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो यार, आप लोग ना क्या हो गया पिछले एक डेढ़ साल में ये एसएल का मतलब small league का ट्रेंड बहुत ज़्यादा चल गया है, क्योंकि जितने भी बड़े यूट्यूबर हैं वो आपको को आपको हर कोई हेड टू हेड या थ्री मेंबर की ही टीम देता है, ठीक है, क्योंकि grand league विन करना हर किसी के बस की बात है ही नहीं। सो अगर वो grand league वो खुद भी विन नहीं करते हैं सो वो आपको क्या विन करवाएंगे। जो खुद ही किसी जगह पे नहीं पहुंचा है वो आपको भी नहीं करवा पाएगा। सो, आपको वो हेड टू हेड और थ्री मेंबर देते हैं, और head to head three member में अगर आप देखोगे आप उसी दौरान खेलते रहते हो, मतलब कि कभी थोड़ा प्रॉफिट हो गया, कभी फिर लॉस हो गया, फिर प्रॉफिट फिर लॉस, ऐसे ही चलता रहता है। आपने अगर dream11 में अगर आप ipl को इतना बड़ा टूर्नामेंट मान रहे हो और आपने यहाँ से अर्निंग करनी है, तो आपको अपनी grand league skills को यूज़ करना होगा, आपने grand league win करनी होगी, तभी आप ipl से अच्छी अर्निंग कर पाओगे। या फिर आपका अगर सपोज करो यार बजट ही आपका मोस्टली जो लोग होते हैं वो सौ से पाँच सौ रुपये तक इन्वेस्ट करते हैं dream11 पर। सो जिनका यार पाँच सौ, छः सौ, पाँच सौ का बजट है, अगर वो आज सपोज करो एक मैच जीते पाँच सौ के साढ़े बारह सौ हो गए, दूसरे मैच में हार गए सो वो यानी कि अब हज़ार के बारह सौ हो गए। सो ऐसे ही चलता रहता है। सो इसमें कोई बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आपका नहीं होता। अगर आपने हाँ एक लॉन्ग टर्म में अगर आप फोकस करोगे तो आपका थोड़ा अच्छा प्रॉफिट निकल जाता है। लेकिन अगर आपने कुछ बड़ा करना है, सपोज करो आपको कुछ चीज़ खरीदनी है, कुछ भी ऐसा है, सो आप वो grand league से ही हो सकता है। अब grand league में भी जब आप टीम्स बनाते हो, आप दस टीम्स बना रहे हो यार, आप उसे small league की तरह खेलो। कैसे खेलना है मैं बताता हूँ। ये ये तरीका है जिससे आप खेलते हो यार। मतलब आपने आपने करना क्या होगा, जैसे आज का मैच है यार, आज के मैच में भर भर के बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, बड़े बड़े प्लेयर्स हैं आज, मतलब इतने अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं कि कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए बहुत ज़्यादा डाउट्स हैं। अब लोग क्या करेंगे, दस टीम बनाएंगे, दस टीम बनाकर क्या करेंगे, हर किसी को कैप्टन बना देंगे। सो दस में से जिस जो जो टीम का कैप्टन नहीं चला वो तो बेकार हो गई। सो आठ से नौ टीम आपकी बेकार हो गई, एक से दो टीम है जो आपको चलेंगी। अगर वो grand league win करती है तो वो आपका प्रॉफिट, अगर वो grand league नहीं विन करती तो आपका हुआ यानी कि दो टीम से पैसे वापस आ जाएंगे या थोड़ा सा प्रॉफिट हो जाएगा, बाकी सब जो है वो आप, आप उनसे हार जाओगे। ठीक है। सो आपने ऐसे नहीं करना है। आपने जैसे एसएल में अगर आप small league में मोस्टली जो लोग हैं, आ, क्या होता है ना, एसएल हम जब grand league खेलते हैं तब इतना इंटरेस्ट नहीं आता है। जब हम small league लगाते हैं ना, जब कंपटीशन सिर्फ दो तीन लोगों में होता है, तो हमें वो मैच देखने में मज़ा आता है। ये क्योंकि ऐसा लगता है इस, इस बंदे से आगे, इस पर्टिकुलर बंदे से आगे निकलना है तब मैं जीतूंगा। लोग एवरेज जो बंदा dream11 पर खेलता होगा वो एक मैच में हज़ार रुपये तक लगा देता होगा। अगर हम मान के चलें एसएल में पाँच सौ या हज़ार, हम हज़ार एक मान के चलते हैं रफ फिगर। सो यार जो बंदा एसएल में हज़ार रुपये लगा सकता है वो सेम अमाउंट अगर आप grand league में लगाओ, लेकिन आपने करना क्या है, आपने सिर्फ एक कैप्टन बनाना है। आप small league में भी तो एक ही टीम बना के हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो, उसमें भी तो आप शायद के एल राहुल या सैमसन या स्मिथ या बटलर किसी को कैप्टन बनाओगे। सो उससे बेटर होगा कि आप grand league में अगर आप दस teams बना रहे हो, पाँच बना रहे हो, सात बना रहे हो, दो बना रहे हो, तीन बना रहे हो, हर किसी में आप सेम कैप्टन रखो। मैं अपने कैप्टन बहुत कम चेंज करता हूँ। आप अगर मैं तभी जाके ये ऐसा होता है कि रैंक वन भी मेरी, रैंक टू भी मेरी, क्योंकि दोनों में सेम कैप्टन था। कल रैंक थ्री भी मेरी, फोर भी मेरी, सेम शुभमन गिल कैप्टन था मेरा। सो, ऐसे ही होता है। अगर आपने क्या होता है, अगर आपने दस टीम बनाई और दस टीम में आपने एक ही कैप्टन बनाया, अगर वो बंदा ठीक ठीक चला, मतलब कि ऐसा नहीं कि फ्लॉप नहीं हुआ, लेकिन सपोज करो कोई आपने बॉलर कैप्टन बनाया, उसने दस रन भी बना दिए और एक कैच, या दस रन ना भी बनाए, एक कैच और एक विकेट ले गया, मतलब वो ठीक ठीक परफॉर्म कर गया कि इतना बेकार नहीं और इतना अच्छा नहीं। सो उस सिनेरियो में आपकी दस की दस टीम हाई चांसेस है विनिंग जोन में आ जाएंगी, क्योंकि आपके कैप्टन ने एवरेज परफॉर्म किया है। सो आपने जितना लगाया हाई चांसेस है आपका उतना पैसा वापस आ जाएगा। लेकिन अगर आपका जो आपने कैप्टन सेलेक्ट किया है, आपने अगर वो प्लेयर आपका चल गया, सो भाई आप ना ये समझ लो फिर आप बस दुआ स्टार्ट कर दो, क्योंकि grand league बहुत ईजी हो जाती है। फिर आपने दस टीमों में एक बंदा सेलेक्ट किया, वो ही कैप्टन की चॉइस बना। प्रॉब्लम क्या आती है, कितनी बार ऐसा मैच होता है कि आपका जो कैप्टन है वो चल गया, लेकिन आपके किसी टीम में ये प्लेयर की कमी रह गई, किसी में वो रह गई। लेकिन जब आपका कैप्टन हर टीम में सेम होता है और वो ही परफॉर्म कर जाता है, उस केस में आप देखना कि कोई ना कोई टीम, क्योंकि आपने दस अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाए और हर टीम में बहुत चेंजेस नहीं करने, सिर्फ एक से दो चेंजेस करते जाओ। तो जब आप ऐसे करते हो तो आप देखोगे कि कोई ना कोई जो टीम है वो टॉप पर पहुंच जाती है। सो उस सिनेरियो में आप देखना कि आप रेगुलर अगर ये चीज़ फॉलो करते हो, आप विन करने लग जाते हो। जैसे मैंने परसों विन करी, कल मैंने थर्ड फोर आया, लूज करी। ऐसे ही यार मैं my team eleven पे कल बात करूँ, मेरी छः लाख लोगों में चार सौ रैंक आई। सो आप ऐसे धीरे धीरे आप ना फिर जब जीएल मिस करते रहोगे, कॉन्फिडेंस आ जाता है और आप फिर जीएल विन भी करने लगते हो। मैं बहुत जीएल मिस करी है तब जाके मैं जीएल विन करता हूँ। ऐसा नहीं है कि आ, मैं रोज़ जीएल में हारता हूँ और एकदम से मेरी grand league लग गई, ऐसा कभी नहीं होता है। आपने आप जब पहले आदत डालो कि आप जीएल मिस करने की तो आदत डालो, मतलब कि अगर आप जीएल मिस करते हो, आपकी टॉप ट्वेंटी में बार बार रैंक आती है कि आप टॉप हंड्रेड में आते हो थोड़े, और ये मैं टॉप हंड्रेड में उसमें बात कर रहा हूँ जिसमें बड़ी लीग्स हैं। आप ऐसी लीग्स में अगर आपकी रैंक ऐसी आ रही है तो धीरे धीरे ना आप देखोगे कि आपकी जो टीम की स्ट्रेटेजी है वो इम्प्रूव होती जाएगी और आप धीरे धीरे जैसे ही आपका थोड़ा सा भी दिन अच्छा हुआ, आप उस दिन grand league विन कर जाओगे। सो, आपने अपनी टीम फॉर्मेशन पे ध्यान देना है। आज भी जो ये वीडियो देख रहे हैं, मैं अगर आप मल्टीपल teams बनाने के शौकीन हैं सो भाई आप अपना कैप्टन सेम रखो। मैं आपको अच्छे से एनालाइज करने वाला हूँ कौन सा प्लेयर क्या कर सकता है, क्या उनका रोल हो सकता है, वही चीज़ आप यूज़ करो। अगर आप मुझे फॉलो करते हो तो मुझे करो, अगर आप किसी और को करते हैं तो उसको करो। आप दस लोगों को फॉलो ना करो, हर किसी की राय अलग होती है। सो कुछ लोग ऐसे होते हैं, मैंने भी कितनी बार आ, ऐसा किया, जैसे सपोज करो मेरा दिल कह रहा है आज ये प्लेयर चलेगा, ठीक है, जैसे मेरा आ, कल बेयरस्टो को लेने का मन नहीं था बट मैंने फिर भी लिया था क्योंकि उनका एवरेज जो है वो कोलकाता के अगेंस्ट अच्छा था, आ, ये मैंने पढ़ा था कहीं, ठीक है ना। सो अब यानी कि मैंने वो जो पढ़ा, अगर मैं ना पढ़ता तो मैं बेयरस्टो को नहीं ले रहा था क्योंकि मेरी वो गट फीलिंग थी। सो अगर आप कितनी बार ऐसा होता है कि मैं आपको कुछ और बता रहा हूँ, मैं आपको गट फीलिंग के थ्रू बता रहा हूँ, कोई आपको स्टैट्स दिखा रहा है, आप दोनों चीज़ में कंफ्यूज होंगे। सो आप जिसको फॉलो करते हो आप उसको करो, सो उसमें एडवांटेज आपको हमेशा मिलेगा। अब हम चलते हैं जल्दी से आज की, पहले हम बात कर लेते हैं Pitch report की। Pitch report यार ये ग्राउंड जो है शारजा में है। शारजा की बाउंड्री जो स्क्वायर बाउंड्रीज है, मतलब साइड की जो बाउंड्री है वो बहुत छोटी है, पचपन मीटर साठ मीटर, जो कुछ भी नहीं होते। सो ऐसे प्लेयर जो कट पुल के अच्छे शॉट मारते हैं, स्टीव स्मिथ, मैक्सवेल, ये प्लेयर्स काफ़ी अच्छा इस मैच में परफॉर्म कर सकते हैं। मतलब ये बाउंड्रीज क्योंकि छोटी है। और इसमें लास्ट टाइम जो है चेन्नई और आरआर का जो मैच हुआ था राजस्थान का, राजस्थान ने दो सौ सोलह और चेन्नई ने दो सौ बनाए थे। सो यानी कि चार सौ सोलह रन हमें देखने को मिल गए थे। सो इस सिनेरियो में आप लेकिन ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते मेरे भाई कि आज भी ऐसा ही मैच होगा। बाउंड्रीज छोटी हैं, विकेट भी अच्छा होगा, अच्छा है बैटिंग का। सो लेकिन ये मतलब नहीं है। अभी तक अगर हम पिछले आईपीएल बहुत अनप्रिडिक्टेबल हुआ है, पिछले आप देख रहे हो कितने आराम से इजी कैचेस छूट रहे हैं। वो ये भी हो सकता है कि लॉकडाउन के बाद प्लेयर्स आ रहे हैं, सो इतने अच्छा फॉर्म में अभी तक नहीं है, लेकिन मुझे नहीं लगता एक महीना क्योंकि हो चुका है, काफ़ी प्रैक्टिस कर रहे हैं, बट स्टिल काफ़ी कैचेस छूट रहे हैं अभी तक। जित पिछले चार मैचों में जो कैप्टन टॉस जीत रहा था वो बॉलिंग कर रहा था और वो हार रहा और वो हार रहा था। कल सनराइजर्स ने पहले टॉस जीता, पहले बैटिंग करी, कल वो भी हार गया। सो ऐसा नहीं है कि अगर Pitch report ये कहती है कि दो सौ रन का ग्राउंड है सो यहाँ दो सौ ही बनेंगे, लो स्कोरिंग भी हो सकता है। सो आप इस चीज़ पर कभी ना जाइएगा, स्पेशली आईपीएल में। हाँ, आपने एक बैलेंस टीम बनानी है, लेकिन ये मतलब नहीं है क्योंकि आज क्या है, आज इंडिया में एक चीज़ होती है, इंडिया में हम बॉलर्स को इतना कुछ खास वेटेज देते नहीं, हमें क्रिकेट जो है वो बैट्समैन गेम ही लगता है। और आज इतने बड़े नाम हैं कि सबने कैप्टन जो है वो बनाया होगा आपके बैट्समैन को, लेकिन अगर आप बॉलर्स पर फोकस करते हैं और वो बॉलर्स चल जाते हैं सो ये समझ लेना कि आपकी लॉटरी लग जाएगी। सो आप बॉलर्स पर भी फोकस करो, आप एक बैलेंस टीम बनाओ। ऐसा भी नहीं कि बॉलर्स ही भर लिए सारे और बैट्समैन लिए ही नहीं, लेकिन ऐसा भी ना करना कि सिर्फ और सिर्फ बैट्समैन ले लिए और बॉलर्स लिए ही नहीं। सो आपने एक बैलेंस टीम बनानी है। अगर हम राजस्थान रॉयल्स की बात करें सो मुझे लगता है जायसवाल ओपन करते हुए नजर आ सकते हैं आज बटलर के साथ। बटलर अवेलेबल है सिलेक्शन के और हाई चांसेस हैं कि वो मिलर को रिप्लेस कर जाएंगे। सो वन डाउन फिर से वन डाउन स्मिथ और सैमसन में से कोई आएगा और फिर Uthappa, Riyan Parag, Tom Curran, जोफ्रा आर्चर, श्रेयस गोपाल, तेवतिया और उनाटकर, ये आपको प्लेइंग इलेवन नज़र आ सकती है। अगर टीम मैनेजमेंट चाहेगी तो टॉम कुरन की डेविड मिलर और टॉम कुरन में से किसी एक को बाहर बिठाएगी। मेरे हिसाब से वो मिलर ही होंगे, क्योंकि टॉम कुरन जितनी बैटिंग आपको मिलर करके दे रहे हैं उतनी ही शायद आपको टॉम कुरन भी करके दे रहे हैं, प्लस चार ओवर भी करके देंगे। सो काफ़ी हद तक यही होगा कि बटलर आएंगे मिलर की जगह। किंग्स इलेवन पंजाब की बात करूं, पिछला मैच जीत के आ रहे हैं, सो कोई चेंजेस मुझे नहीं लगता। एक चेंज जो है वो है पुरन की जगह गेल का, ये एक हो सकता है चेंज, अगर होगा सो गेल इंपॉर्टेंट बन जाते हैं क्योंकि ग्राउंड है छोटा। सो बाकी मुझे नहीं लगता कि कोई खास चेंज होने वाला है। अगर हम बात करें अब dream11 पर, देखो यार हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में एज ऑफ now चार प्लेयर हैं। के एल राहुल, के एल राहुल का सिलेक्शन आज अगर हम बात करें एक ऐसी रफ टीम बना के, कोई सी भी ऐसे प्लेयर उठा लेते हैं, के एल राहुल को 42% लगभग 43% लोगों ने कैप्टन बनाया है। सो भाई अगर ये प्लेयर नहीं चलता, देखो बहुत अच्छा प्लेयर है, आपको कीपिंग से भी पॉइंट्स देगा, बैटिंग से भी देगा, और पिछले मैच में शतक मार के आ रहा है, सो अच्छा प्लेयर है और अच्छी चॉइस है कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के लिए। लेकिन अगर ये grand league में ये नहीं चलता, सो 42% लोगों से आप सीधा सीधा आगे निकल जाते हो। सो इस बात का ध्यान रखना। लेकिन फॉर्म में बहुत अच्छी है और काफ़ी अच्छा कर भी रहा है। सो फॉर्म में बहुत अच्छी और काफ़ी अच्छा कर भी रहा है। सो ये काफ़ी अच्छी चॉइस है आपके लिए विकेट कीपिंग सेक्शन में। लेकिन अगर आप grand league में रिस्क देखो, अगर आप सेफ खेलना चाहते हो, ये आपके अपने ऊपर है, सो आप इन्हें कैप्टन कर सकते हो grand league में। आप इन्हीं के इर्द गिर्द टीम बना सकते हो। अगर आपको लगता है कि राहुल ही चलेंगे, सो राहुल को ही कैप्टन बनाओ। ये मतलब नहीं है कि फोर्टी टू परसेंट लोगों ने इन्हें कैप्टन बनाया सो ये कैप्टन नहीं होगा। प्रॉब्लम क्या है, अगर ये आपने कैप्टन बनाया तो, तो और चल गया सो तो ठीक है, लेकिन अगर ये प्लेयर ने नहीं चला और जिन्होंने दूसरे प्लेयर कैप्टन बनाया उनके बहुत फायदा हो जाएगा, क्योंकि दो तीन प्लेयर ही हैं जिन्हें सत्तर अस्सी परसेंट लोगों ने बस उन्हें ही कैप्टन बनाया और इस मैच में भर भर के अच्छे प्लेयर्स हैं। सो राहुल हैं, बहुत अच्छी चॉइस है कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप की। ये अब आपके ऊपर है, आप इन्हें लेना चाहते हो या नहीं। आपको एनालिसिस जो मैं कर रहा हूँ इसके थ्रू आपने एक प्लेयर डिसाइड कर लो कि भाई मैं आज का मैच इसी के ऊपर खेलूंगा। सो ये आपके ऊपर है, वो कैसे कौन सा प्लेयर आप सेलेक्ट करते हो। सैमसन है, सैमसन बहुत अमेजिंग प्लेयर है, लेकिन अगर बटलर खेलते हैं, जो हाई चांसेस है खेलेंगे, सो मेरे हिसाब से शायद कीपिंग भी बटलर करेंगे। सो ये देखना होगा कि कीपिंग कौन कर रहा है। अगर सैमसन खेलते हैं एज अ कीपर, सो उनकी एडवांटेज ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि शायद 20 से 30 पॉइंट तो पिछले मैच में सैमसन ने कीपिंग कीपिंग के दे दिए थे। सो जो प्लेयर कीपिंग करता है उसका एडवांटेज रहने वाला है, सो इस बात का ध्यान रखिएगा।
आ, हम बटलर की बात करें, बटलर मुझे जो मेरी गट फीलिंग कहती है वो ये है कि बटलर और सैमसन में से एक चलने वाला है, ये मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि अगर बटलर ओपन करते हैं और एक अच्छी इनिंग खेलते हैं, फिर स्मिथ भी आने हैं, फिर सैमसन है, सो मुझे लगता है कि सैमसन का रोल फिर शायद कम हो जाएगा अगर बटलर ने एक बड़ी इनिंग खेल दी। लेकिन अगर बटलर जल्दी आउट हो गए फिर सैमसन मुझे लगता है जो पिछले मैच में हुआ वो ही करता हुआ नजर आ सकता है। सो इन दोनों में से अगर आपने चॉइस हो, अगर आप एक पिक करो, आप ऐसा कर सकते हो, दोनों को भी ले सकते हो, दोनों बहुत बड़े प्लेयर हैं। पिछले मैच बटलर का आप सबको पता है, और सैमसन ने क्या बैटिंग करी थी यार, मज़ा आ गया था देखकर। सो सैमसन है बहुत अमेजिंग चॉइस, बट आपको जो विकेट कीपिंग करता हुआ नजर आएगा वो एक ऑलराउंडर की तरह काम कर रहा है, क्योंकि कैचेज और रन आउट के बहुत पॉइंट्स आपको मिलते हैं। अगर एक यहाँ पर एक सरप्राइज पिक जो हो सकती है वो है निकोलस पूरन। पिछले मैच में वन डाउन बैटिंग करने आए थे, और अगर वन डाउन नहीं भी आते हैं, टू, टू, टू डाउन या थ्री डाउन आएंगे, मैक्सवेल से पहले ही आएंगे। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर रेगुलर इतनी सी पी एल में इन्होंने शतक मारा था। अगर आपने देखा हो सी पी एल, मुझे लगता है सबने ही देखा होगा, सी पी एल में पूरन फ्लॉप, बिल्कुल फ्लॉप, लेकिन अचानक से एक इनिंग आती है जिसमें इन्होंने हंड्रेड मार दी थी, अगर आपको याद हो। उससे पहले ये बिल्कुल भी नहीं चल रहे थे, लोग इन्हें फैंटेसी में ले भी नहीं रहे थे। जो करंट सिचुएशन है ना भाई, वो वो ही बन रही है, इन्हें कोई ले भी नहीं रहा है। लेकिन ध्यान रखना, ये प्लेयर जब मारेगा ये बड़ी इनिंग खेलेगा, ये दस बीस रन वाला प्लेयर है ही नहीं। ऐसा प्लेयर होता है जो आ, थोड़ा सा इन्हें लक चाहिए होता है स्टार्टिंग में कि थोड़ा सर्वाइव कर जाए दस बीस रन तक, उसके बाद यार ये प्लेयर जब ये हिटिंग वाली जोन में आ जाता है ना, ये स्पेशल बन जाता है, और ये ऐसी हिटिंग कर सकता है कि ऋषभ पंत वगैरह सब फेल हो जाएंगे इसके आगे। सो ये बात ध्यान रखना, आप इन्हें अगर grand league में चाहो तो इन्हें ले सकते हो और काफ़ी अच्छी आपके लिए ऑप्शन है। और बटलर मैंने बता ही दिया यार, बटलर वापस आ रहे हैं आज के मैच में, तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ। और ये कैप या तो बटलर को ड्रॉप कर दो वरना कैप्टन बना दो, मुझे ऐसा लगता है, बट ये आपके ऊपर है। आप में चारों में से बहुत अच्छे प्लेयर हैं। राहुल सैमसन जो हैं वो बहुत आ, दोनों ही बहुत अच्छे हैं, राहुल और सैमसन जो हैं ये फेमस चॉइस हैं। लेकिन बटलर जैसे जैसे लोगों को पता चलेगा कि बटलर खेलने वाले हैं, सो ये भी फेमस चॉइस बनती जाएगी और आप इनका सिलेक्शन ऊपर देखोगे और पूरन का नीचे घटता चला जाएगा। तो ये चार ऑप्शन है, आपने डिसाइड करना है आप किसके साथ जाना चाहते हो। अगर हम बात करें बैटिंग सेक्शन में, बैटिंग सेक्शन में मयंक अग्रवाल हैं, स्टीव स्मिथ मुझे लगता है मस्ट have ही होंगे क्योंकि काफ़ी अच्छी फॉर्म में है और आईपीएल में अच्छा ही करते हैं और वन डाउन बैटिंग करेंगे, हाई चांसेस, सो एक अच्छे ऑप्शन है। मिलर शायद नहीं खेलेंगे। जायसवाल की मैं बताऊं, एक तो एक रेट मेंटेन करके आपको दे रहे हैं, इसी वजह से इनका सिलेक्शन जो है वो ज़्यादा है थर्टी एट परसेंट। लेकिन ये आपको मैं बता दूं, और ये और ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि डेविड मिलर नहीं खेलेंगे सो इनका सिलेक्शन रेट और बढ़ जाएगा ये। सो आप ध्यान रखना। और जायसवाल प्लेयर बहुत अच्छा है, ये फ्यूचर होगा इंडिया का। इन्होंने बहुत स्ट्रगल करी है और बहुत टैलेंटेड प्लेयर है। टी ट्वेंटी का इन्हें ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है सो आज देखना होगा कैसा करते हैं। लेकिन ये बड़ी इनिंग खेलने का दम रखता है ये लड़का। लेकिन आ, ये आपको बहुत अच्छा करता हुआ नज़र आ सकता है। सो इसको ट्राई कर लेना। करुण नायर का ये है, अगर देखो ओपनिंग जल्दी आउट होती है सो करुण नायर आते हैं, उस सिचुएशन में करुण नायर बन जाते हैं ट्रंप कार्ड। लेकिन अगर आप पंजाब के दोनों ओपनर लेकर चल रहे हो, फिर इन्हें लेकर ना चलना, मतलब आप टॉप थ्री पंजाब का लेके ना चलना कि आप करुण नायर भी ले रहे हो, आप मयंक भी ले रहे हो और आप राहुल भी ले रहे हो, क्योंकि राहुल और मयंक अगर दस ओवर या आठ ओवर भी खेल गए सो मुझे लगता है कि फिर एकदम से करुण नायर, फिर आप पूरन देखते नजर आओगे, फिर आपके पास मैक्सवेल आएंगे, फिर करुण नायर की पोजीशन काफ़ी नीचे हो सकती है। सो उस सिनेरियो में ये बेकार जा सकते हैं। लेकिन अगर टॉप ऑर्डर कोलैप्स करता है फिर करुण नायर एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए बन जाता है। अगर हम बात करें रॉबिन उथप्पा की, सिलेक्शन काफ़ी कम हो चुका है क्योंकि मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं, वैसे बहुत अच्छे प्लेयर हैं क्योंकि मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं, सो कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप की चॉइस नहीं बनती है। लेकिन आप इन्हें एज अ नॉर्मल प्लेयर अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, हिटिंग भी काफ़ी अच्छी करते हैं और आपको एक इनिंग बनाते हुए भी नज़र आ जाते हैं। सो, सरफराज खान की मैं बात करूं, सरफराज खान का सीज़न बहुत अच्छा रहा है रणजी ट्रॉफी में, काफ़ी रन करके आए हैं, अभी तक इस सीज़न में इन्हें चांस नहीं मिला है। लेकिन जिस मैच में भी टॉप ऑर्डर कोलैप्स कर गया और सरफराज को पूरा बैटिंग करने का मौका मिला है, पचास साठ रन की पारी खेल जाएगा, आप ये देख लेना। सो, अच्छी पिक है but as a captain vice captain नहीं, लेकिन अगर आप नॉर्मल प्लेयर अपनी टीम में चाहते हो तो इन्हें ले सकते हो। क्रिस गेल अगर खेलते हैं सो मैं उस सिनेरियो में शायद मयंक अग्रवाल को ड्रॉप करके अपनी टीम में मैं क्रिस गेल लूँगा, इसलिए मैंने मयंक अग्रवाल का भी बताया नहीं था क्योंकि जो खेलता है ओपन करेगा मैं उसको प्रेफरेंस दूंगा। सो अगर गेल खेलते हैं सो गेल, अदरवाइज मैं मयंक अग्रवाल के साथ जाऊंगा। मयंक अग्रवाल काफ़ी अच्छी फॉर्म में है, पहले में रन करे और दूसरे में भी अच्छे टच में दिखे। चहल ने आकर बोल्ड मार दिया, लेकिन अच्छी चॉइस है कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप, अगर आप ट्राई करना चाहते हो आप कर सकते हो। अगर हम और मुझे नहीं लगता और कोई खेलने वाला है सो इसलिए बात भी नहीं करते। हम बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। मैक्सवेल ने पिछले मैच में बॉलिंग डाली थी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस मैच में इन्हें बॉलिंग का मौका ज़्यादा मिलने वाला है। रीज़न इज़ क्योंकि लास्ट टाइम इनके पास जो इनका मैच हुआ था उसमें लेफ्टी बैट्समैन बैटिंग कर रहे थे, सो इस वजह से इनको लाया गया था और वो वन साइडेड मैच हो रहा था आरसीबी के अगेंस्ट शायद, तो उसमें कोई इतना बात नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें इनकी बैटिंग की, यार ये ताबड़तोड़ बैट्समैन है, बाउंड्रीज हैं शॉर्ट, और मैक्सवेल जैसा बंदा थोड़ा सा भी सेट हो गया ना और शॉर्ट बाउंड्रीज में आपको बहुत रन करके दे सकता है। सो आज के मैच में स्टिल एज अ बैट्समैन मुझे लगता है ये काफ़ी अच्छी चॉइस है। एज अ ऑलराउंडर इनको काउंट ना करना क्योंकि मुझे नहीं लगता आज के मैच में बॉलिंग करेंगे ये, अगर करते हैं तो एक से दो ओवर कर सकते हैं, वो एडवांटेज लेकर चलना, वो बोनस है आपके लिए अगर वो बॉलिंग करते हैं। लेकिन आपको एज अ बैट्समैन ये ट्राई कर लेने चाहिए, काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं, क्योंकि बाउंड्रीज छोटी हैं, इनको अगर बैटिंग का मौका मिलता है तो ये अच्छे चौके छक्के लगा सकते हैं। तेवतिया की बात करूं, लास्ट टाइम तीन विकेट लेकर गए, मैंने बताया था आपको तब इनका सिलेक्शन कुछ भी नहीं था और आज देख सकते हो तेवतिया और ये अच्छे बैट्समैन भी हैं, आपको बैटिंग बॉलिंग हर जगह से आपको ये पॉइंट्स दे सकते हैं। सो इंपॉर्टेंट पिक है, आप ट्राई कर सकते हो। नीशम है, नीशम का सिलेक्शन सिर्फ अट्ठारह परसेंट है और इन्हें एक चीज़ बता दूं, इन्हें ट्विटर पे एक बंदे ने पूछा, कहा कि भाई मैंने आपको वाइस कैप्टन बनाया था, आपने मेरे सारे पैसे बर्बाद कर दिए dream11 में, आपने ना विकेट लिया ना बैटिंग करी आपने। सो इसका रिप्लाई आया था आई डोंट केयर. सो मैं बताता हूँ, जिमी नीशम बहुत एक्टिव रहते हैं ट्विटर पर, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। लास्ट मैच में सिर्फ दो ओवर करे, लेकिन लास्ट मैच में आप ये जज नहीं कर सकते क्योंकि last match one sided match था, तो उसमें कोई भी बॉलर डाल देता तो फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन नीशम आपको अच्छे ऑलराउंडर है और अच्छे पॉइंट्स आपको देने का दम रखते हैं, आपको पूरे चार ओवर भी करते हुए नज़र आ सकते हैं, सो इस बात का ध्यान रखना। बेन स्टोक्स नहीं खेलेंगे, गौतम नहीं खेले लास्ट मैच। रायन पराग की बात करूँ, बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, लास्ट ईयर भी सीजन में खेले थे। सो अगर टॉम कुरैन की जगह रिप्लेसमेंट आती है, सो इस सिनेरियो में रायन पराग बॉलिंग भी कर सकते हैं। अगर मतलब बटलर खेलते हैं टॉम कुरैन की जगह, उस सिनेरियो में आप देखोगे रायन पराग बॉलिंग भी कर जाएंगे। सो ये अच्छी पिक है, grand league में सिर्फ सिक्स परसेंट सिलेक्शन है, आप इन्हें as a normal player try करना, कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप देने की ज़रूरत नहीं है। हम बात करें बॉलिंग सेक्शन में, सो बॉलिंग सेक्शन में आपके पास आर्चर है, पिछले मैच में चार छक्के भी मारे, सो उससे ही पता चल जाता है कि यार ये तो आजकल ऑलराउंडर की तरह खेल रहे हैं और वैसे भी बॉलिंग बहुत अच्छी कर रहे हैं, डेथ में भी करेंगे, जब भी विकेट की ज़रूरत होगी आर्चर ही बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। सो काफ़ी अच्छी पिक है। मोहम्मद शमी काफ़ी अच्छी स्विंग बॉलिंग हो रही है स्टार्टिंग में ही, लेकिन अपने दो से तीन ओवर करते हैं। सो अगर स्टार्टिंग में इन इनकी बॉल पर विकेट्स नहीं गिरे सो ये फिर शायद यूजलेस भी हो सकते हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चॉइस है और काफ़ी अच्छी बॉलिंग ये कर रहे हैं। कॉकट्रेल ने दोनों मैच में दो दो विकेट लिए हैं, सो ये इंपॉर्टेंट बनते हैं। अपना कॉकट्रेल सैल्यूट नौ करोड़ का प्लेयर बिका है लगभग ये, और वो परफॉर्मेंस भी दे रहा है, सो नौ करोड़ वाली, सो काफ़ी अच्छी पिक है। रवि बिश्नोई, जैसा मैंने आपको जब ये पहला मैच खेला था मैंने बताया था कितना अच्छा बॉलर है और तीन विकेट लेकर गया, इसी वजह से यही वो प्लेयर होते हैं। देखो हम मैं ध्यान देता हूँ छुपे रुस्तम प्लेयर पे, जिन्हें लोग कम सेलेक्ट कर रहे हैं बट वो अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। एक बार वो परफॉर्मेंस दे जाए फिर तो वो खुली तिजोरी बन जाते हैं, फिर वो सब के बारे में उनके पास इन्फॉर्मेशन आ जाती है। इसी वजह से रवि बिश्नोई का जो है आप देख रहे हो सिलेक्शन जो है वो फिफ्टी वन परसेंट हो गया है। सो अब हम मैं कोई और ढूंढूंगा नया प्लेयर की, अच्छा नहीं यार अब मैं इस इस प्लेयर पे नहीं, मैं इस प्लेयर पे बैट करूंगा। सो रवि बिश्नोई बहुत अच्छे बॉलर है और आप देखोगे आने वाले टाइम में भी काफ़ी कुछ आपको ये करते हुए नजर आएंगे।
टॉम कुरन की बात करूं सो टॉम कुरन जो है वो 22 परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन परफेक्ट ऑलराउंडर है स्पेशली टी ट्वेंटी में, और वो भी आईपीएल जैसी लीग में। सो बिग बैश में भी अगर आप देखो इंटरनेशनल में इतनी बैटिंग नहीं कर पाते, लेकिन आप देखो कि बिग बैश में ये बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं, वहाँ पर ये ऑलराउंडर सेक्शन में ही होते हैं। यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में आपको बैटिंग ये अट्ठारहवां और बीसवां ओवर आपको करते हुए नज़र आते हैं मोस्टली, और दो ओवर स्टार्ट पहले मतलब छठा या आठवां टाइप वाला, और आपको बैटिंग से ही पॉइंट दे सकते हैं। सिर्फ बाईस परसेंट सिलेक्शन, भाई इसको ट्राई करना है। ये वो पिक्स हैं जो आपको अच्छा कर सकती हैं, ये कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप भी ट्राई कर सकते हो। मुर्गन अश्विन पिछले मैच में तीन विकेट लेकर आ रहे हैं, बट सिलेक्शन सिर्फ अट्ठारह परसेंट। ये बिश्नोई से ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं डोमेस्टिक लेवल पर भी और इवन आईपीएल लेवल पर भी। सो मुर्गन अश्विन काफ़ी अच्छे स्पिनर हैं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। जो दो पिकअप मैं आपको बताने वाला हूँ ये है, अगर ये चल गई तो आप grand league में बहुत अच्छा करते हुए नजर आओगे। Shreyas Gopal, Shreyas Gopal ultimate talented leg spinner है कि कितनी बार इन्होंने विराट को भी आउट किया हुआ है और काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं। लास्ट मैच में एक विकेट लेकर गए, इस वजह से सिर्फ सिलेक्शन सोलह परसेंट, बट ये बहुत टैलेंटेड है और बैटिंग भी कर लेता है, सो आपके लिए काफ़ी अच्छी पिक होने वाली है। जयदेव उनादकट की बात करूं भाई, सात परसेंट सिलेक्शन पिछले मैच में हुई है बहुत पिटाई, लेकिन चार ओवर पूरे कर रहा है। सो इससे ही पता चलता है कि दो तीन विकेट बॉलर को लेने में टाइम नहीं लगता है और सिर्फ सात परसेंट सिलेक्शन, सो इसे प्लीज़ कंसीडर कर लेना। सो ये था, और मुझे नहीं लगता अगर कोई और खेलने वाला अगर खेलता है तो मैं आपको telegram channel पर बता दूंगा। मैं आज आपको telegram channel पर अगेन एक मिनी जीएल की टीम दूंगा, आप चाहो तो सेम टीम small league में ले, रिस्क लेकर लगा सकते हो, क्योंकि यार अगर आप सिर्फ और सिर्फ आपका मन नहीं है ये राहुल को कैप्टन बनाने का, अगर आप फिर भी ज़बरदस्ती बना रहे हो सो मुझे नहीं लगता कि कोई पॉइंट है उसका। आप अपने दिल की टीम बनाओ, आप जितनी नॉलेज आप गैदर कर सकते हो उस बेसिस पर टीम बनाओ, क्योंकि आप अगर क्या होगा ना, आपने सपोज करो किसी ऐसे प्लेयर को कैप्टन बनाया ज़बरदस्ती के इसका सिलेक्शन देखकर, आप देखोगे आजकल आपके अपोनेंट्स हैं वो नहीं सोचते हैं इतना, आजकल रिस्की टीम का ही माहौल चल रहा है और आपको वही सेफ, वही आपको टीम अच्छा करती हुई नज़र आएंगी। सो आपने अच्छी से अच्छी टीम बनाने की कोशिश करनी है। मैं आपको टेलीग्राम पर जो फाइनल टीम है वो मैं आपको टेलीग्राम पर ही दूंगा और आपने telegram channel पर जुड़ जाना है ताकि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सके। सो अगेन मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, अदरवाइज़ आप टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं Fantasy Fortune. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। So please subscribe our channel, थोड़ा सपोर्ट दिखाओ ताकि मैं और मेहनत कर सकूं आप लोगों के लिए और आपको और अच्छे रिजल्ट मिल सके। सो सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है चैनल को, लाइक करो वीडियो, कमेंट करो कि आज का मैच आपको कौन लगता है जीतने वाला है, और शेयर करो हमारी वीडियो। Thank you guys.